हेलो फ्रेंस इजी टू कुप में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं स्पाइसी मेल पूरी की रेसिपी ये शाम के स्नैक्स के लिए काफी अच्छी रेसिपी है और इसे बनाना बहुत ही आसान है तो चले सबसे पहले देख लेते हैं इसके लिए इंग्रीडियन्स यहाँ पर हम ले रहे हैं लगपग दो कपी मूरी या फिर मूर्मुरा इसके साथ ही हम लेंगे यहाँ पे चना जिसे हमने सोख करके चासीटी पे उबाल के रखा है इसके साथ ही हम ले रहे हैं फरसान यानिके मिक्ष्चर ये धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता, टमाटर, नींगू, प्यास, ग्रीन चिली और इसके साथ ही खीरा तो बस इतने इंग्रीडियंट्स के साथ बनाते हैं ये रेसिपी सबसे पहले मुर्मुरा में आप टालते हैं ये उबला हुआ चना और इसके साथ ही थोड़ा सा फरसान यानिके मिस्चर अब इन तीनों इंग्रीडियंट्स को एक बार मिला ले अची तरह से ये देखें यहां पर इस तरह से आप मिला ले इसे अब हम बाकी के इंग्रीडियंट्स इसमें डाल देंगे तो बाकी के इंग्रीडियंट्स में हम इसमें डाल रहे हैं ये खीरा यानि की कुकुम्बर इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे ये प्यास और ये ग्रीन चिली यानि की हरी मिर्च टमाटर और अब इसमें हम डाल देंगे ये धन्या पता और पुदीना पता अपुदीना पत्ता से इसके टीस्ट काफी फ्रेश और रिफ्रेशिंग होती है तो इसमें आपुदीना पत्ता जरूर डाले अब सारे इंड्रीडियंट्स को एक बार अच्छी तरल से मिला ले ये देखिए ये रेस्वी बनाने के बाद आपको इससे तुरंट से ही कंस्यू ये भी आप्षिनल है आप कोई भी तिल का इस्तिमाल कर सकते हैं अब सारे इंड्रीडियंट्स को एक बर अच्छी तरह से मिला ले ये देखिए इस तरह से मैं आपको इसे मिला के दिखाती हूं नीम्बू इसमें आप लास्ट महीं डाले यानि कि जब आपको ये खाना है इसमें नीम्बू डाले तो बस यहां पर ये नीम्बू हमने चोड़ देते हैं अगर आपको खटा पसंद नहीं है तो आप नीम्बू को भी स्किप कर सकते हैं लेकिन नीम्बू इसमें अच्छी लगती है तो बस एक बर फाइनली हम इसे मिला देंके अच्छी तरह से तो हम उमीद करते हैं कि आज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा प्लीज ये रेसिपी ट्राइ करें और मुझे मेरे कमें सेक्षन में ये बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी है हमारे चैनल को देखने के लिए बहुत भाँ धन्यवाद प्लीज हमारे चैनल को ला